Bollywood diva Sridevi की बेटी Janhvi Kapoor आज बॉलीवुड में किसी पहचान की मोहताज नहीं है। उन्होंने साल 2018 में फिल्म Dhadak से बॉलीवुड जगत में कदम रखा। अपने डेब्यू से पहले वो बॉलीवुड में अपना कदम बहुत ही फूक फूक कर रख रही थी। वो आने वाले टाइम में कई बड़ी फिल्मों में नजर आने वाली है। इससे पहले Janhvi Kapoor गुंजन सक्सेना, Dhadak, रूही अफसाना जैसी फिल्मों में अपनी एक्टिंग से लाखों लोगों के दिलों में खास जगह बना चुकी है। आज यानी 6 मार्च को है Janhvi Kapoor का हैप्पी वाला बर्थडे और इस मौके पर हम आपको जाह्नवी से जुड़ी कुछ ऐसी बातें बताने जा रहे हैं जिसके बारे में शायद लोग ना जानते हो। 6 मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे को पैदा हुई जाह्नवी आज पूरे 24 साल की हो गई है। Janhvi Kapoor ने फिल्म Dhadak से हिंदी फिल्म जगत में कदम रखा। करण जौहर की इस फिल्म में ईशान खट्टर उनके ऑपोजिट नजर आए थे, लेकिन बेटी को सिल्वर स्क्रीन पर एक्टिंग करते देखने से पहले श्रीदेवी ने इस दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया। फिल्म रिलीज होने से पहले ही दुबई में श्रीदेवी की डेथ हो गई। जाह्नवी के लिए ये काफी बड़ा सदमा था। श्रीदेवी अपनी बेटी के डेब्यू को लेकर काफी एक्साइटेड थी। वो शूटिंग के दौरान जाह्नवी का काफी हौसला बढ़ाया करती थी और इसके साथ ही सेट पर भी पहुंच जाया करती थी, लेकिन शायद होने को कुछ और ही मंजूर था। जाह्नवी की फिल्म रिलीज होने से पहले ही श्रीदेवी ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। Janhvi Kapoor को अपने करियर की शुरुआत में साउथ के सुपरस्टार महेश बाबू की फिल्म ऑफर हुई थी। ये एक तेलुगु फिल्म थी। जाह्नवी को ये ऑफर Dhadak से पहले मिला था, लेकिन जाह्नवी ने इस फिल्म का ऑफर ठुकरा दिया था। बताया जाता है कि महेश बाबू और जाह्नवी की उम्र में काफी बड़ा फासला था, जिसकी वजह से वो इस फिल्म के लिए राजी नहीं हुई। Janhvi Kapoor के लव लाइफ के बारे में बात करें तो जाह्नवी ने एक बार करण के शो में ये खुलासा किया था कि उन्हें राजकुमार राव से प्यार है। इसके साथ ही वो उनकी काफ़ी रिस्पेक्ट भी करती हैं। हालांकि दोनों के प्यार पर कभी मोहर नहीं लग पाई और राजकुमार राव ने पत्रलेखा के साथ शादी रचा ली। शुरुआत से ही जाह्नवी की तुलना उनकी मां श्रीदेवी से की जा रही थी। श्रीदेवी के चाहने वाले भी जाह्नवी के अंदर उनकी मां की छवि को देखते हैं। हालांकि जाह्नवी ने अदाकारी में उनकी तुलना मां से किए जाने पर कई बार कहा कि उन्होंने कभी भी अपनी मां की अदाकारी को नहीं फॉलो किया है। उन्होंने अपनी मां की सिर्फ 5 फिल्में ही देखी हैं। एक बार जाह्नवी से पूछा गया था कि वो किस तरीके की स्क्रिप्ट लेना चाहती है, तो उन्होंने कहा था कि वो स्क्रिप्ट की जगह पर किरदार पर ज़्यादा ध्यान देंगी, जो निभाते हुए उन्हें काफ़ी चुनौतीपूर्ण लगेगा। उन्होंने ये सब कुछ अपनी माँ श्रीदेवी से सीखा था। बहुत कम लोग जानते हैं कि जाह्नवी को एक्ट्रेस नहीं बनाना चाहती थी श्रीदेवी। जी हाँ, श्रीदेवी ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि वो शुरुआत से नहीं चाहती थी कि जाह्नवी एक्ट्रेस बने, बल्कि उनका मानना था कि जाह्नवी को शादी कर लेनी चाहिए। उन्होंने कहा था कि वो जाह्नवी को फिट रहने के लिए कहा करती थी। इसकी वजह एक्ट्रेस बनना नहीं था, बल्कि वो सिर्फ ये चाहती थी कि जाह्नवी हमेशा बिल्कुल स्वस्थ रहें। हालांकि जाह्नवी का झुकाव शुरू से एक्टिंग की तरफ था। यही सब कुछ देखकर श्रीदेवी ने भी हामी भर दी थी। Janhvi Kapoor घूमने की बहुत ज्यादा शौकीन है। उन्हें देश से लेकर विदेशों की कई जगहों पर जाना काफी पसंद है। अक्सर इंस्टाग्राम पर उनकी दुनिया भर की घूमती तस्वीरों को आप देख सकते हैं। फिल्म जगत में आने से पहले वो अपने परिवार के साथ घूमा करती थी। उस दौरान कई फोटोज में वो अपनी मम्मी श्रीदेवी, बोनी कपूर और बहन खुशी कपूर के साथ दिख चुकी हैं। करियर के साथ ही जाह्नवी खुद के लिए भी टाइम निकालने में बिल्कुल कोताही नहीं बरतती हैं और यही वजह है कि उन्हें डांस करते, घूमते फिरते कई दफा देखा गया है। Janhvi Kapoor में सबसे अच्छी बात यह है कि वो हमेशा विवादों से दूर रहती हैं। वो मीडिया में किसी भी तरह की बयानबाजी करने से बचती हैं। सोशल मीडिया पर जाह्नवी की तमाम फोटोज चर्चा में रहती हैं। बावजूद उसके उनकी किसी भी फोटो या फिर वीडियो को लेकर उन्हें ट्रोल नहीं किया जाता है और ना ही किसी तरीके की कोई कंट्रोवर्सी देखी गई है। वेल, हमारी तरफ से बॉलीवुड एक्ट्रेस Janhvi Kapoor को जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं।